जोहार, नमस्कार, Jan-Man Ki Baat में आपका स्वागत है। हम बड़े संस्कारी लोग हैं, IPL की cricket लीग में भी संस्कार ढूंढ लेते हैं। jai shah के हाथ का अश्लील इशारा हमें लज्जित नहीं करता, लेकिन जडेजा की पत्नी के सिर पर रखा पल्लू देखकर हमारी छाती गर्व से चौड़ी हो जाती है, फूल जाती है। क्या संस्कार है। सिर पर रखे आंचल के गर्व में हम narendra modi stadium पर हुई फजीहत को भूल जाते हैं। हम ध्यान भी नहीं देते कि जिस ब्रिटेन को पछाड़ कर हमने विश्व की पांचवी सबसे बड़ी इकोनॉमी बनने का दावा किया था, इतरा रहे थे, वहां के हर बड़े मैदान पर, हर बड़े cricket फील्ड पर हॉवर कवर है। हॉवर कवर कोई साधारण कवर नहीं होता है। वह cricket के मैदान पर जब शान से चलकर आता है तो देखकर जलन होने लगती है। लगता है जैसे कोई सफेद जंगी जहाज बीच मैदान पर शान से खड़ा होकर कह रहा हो कि बरसो मेघराज, जितना चाहे बरसो, लेकिन मेरे रहते तुम इस मैदान का कुछ नहीं बिगाड़ सकते। सिर्फ दो लोग इस हॉवर कवर को लेकर पलक झपकते मैदान में पहुंच जाते हैं। यूनाइटेड किंगडम इंग्लैंड के ओल्ड ट्रैफर्ड cricket ग्राउंड का ये वीडियो देखिए। लंकाशायर और लीसेस्टरशायर के टी ट्वेंटी मुकाबले में बारिश शुरू हो गई। हॉवर कवर इतनी जल्दी आया कि अंपायर को विकेट उखाड़ने तक का मौका नहीं मिला, बल्कि कवर वाले का बस चलता तो वह अंपायर को भी कवर करके मानता। और एक हम हैं, हम हैं जिसका डंका दुनिया भर में बज रहा है। हमारे प्रधानमंत्री को अमेरिका के प्रेसिडेंट गले लगाते हैं और किसी देश का राष्ट्रपति झुककर पैर छूने लगता है। लेकिन उसी छप्पन इंच छाती वाले पीएम modi के नाम वाले स्टेडियम में IPL के फाइनल में बारिश के बीच जब अड़तीस ग्राउंड स्टाफ चिमचिमिया वाला तिरपाल लेकर दौड़ रहे थे तो हमें शोले के गब्बर सिंह का वो डायलॉग याद आ रहा था कि वो दो थे और तुम अड़तीस, फिर भी मैदान डुबाए। क्या सोच कर आए थे? शाह खुश होगा, शाबाशी देगा, क्यों? लेकिन बारिश में स्टेडियम वाले फोन लगाते रह गए, लेकिन जूनियर शाह जी से बात ही नहीं हो सकी। narendra modi stadium में बरसात के बीच दर्जनों लोग तिरपाल लेकर ऐसे दौड़ रहे थे जैसे हमारे देश के हाट बाजार के दुकानदार बारिश आने पर सामान ढकने के लिए प्लास्टिक लेकर दौड़ते हैं। कसम से मुझे बिल्कुल ऐसी ही फीलिंग आ रही थी कि मैं रांची के धुरवा के शालीमार बाजार या नामकुम के हाट में खड़ा हूं। कई विदेशी खिलाड़ी इस मैदान पर खेलने आए थे। पूरी दुनिया के करोड़ों लोग इस फाइनल मैच को देख रहे थे। तिरपाल लेकर मैदान ढकते इन लोगों को देखकर उन्होंने क्या पुअर बैकवर्ड इंडियंस नहीं कहा होगा क्या? दूसरे दिन भी जब फाइनल हुआ, पहला दिन तो धुल ही गया था।
दूसरे दिन भी फाइनल मैच के बीच में बारिश हो गई, खेल में बाधा आई और जबकि ये कहा गया था कि मैदान इतना अच्छा है कि बारिश रुकने के 30 मिनट के अंदर मैदान में खेल दोबारा शुरू कर दिया जाएगा, ऐसी व्यवस्था है, लेकिन दो घंटे बाद मैच शुरू हुआ। तो दावे का क्या है? दावा तो यह भी किया गया था कि विदेशों से काला धन ले आएंगे और हर देशवासी के खाते में पंद्रह लाख आएंगे। तो कस्में, वादे, प्यार, वफा सब वादे हैं, वादों का क्या? खैर, एक लाख बत्तीस हजार की क्षमता वाले नरेंद्र मोदी स्टेडियम का उद्घाटन जब राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने किया था तो गोदी मीडिया ने इसकी तारीफों के ऐसे लंबे लंबे पुल बांधे थे कि लगा कि दुनिया में अब ऐसा कोई दूसरा स्टेडियम नहीं है और नहीं इतनी सुविधाएं कहीं और हैं। लेकिन जब IPL फाइनल के दिन मैदान तालाब बना हुआ था और छतों से बहता हुआ पानी सीढ़ियों पर झरने का रूप लेकर बह रहा था तो लोगों ने खूब मजे लिए। प्रख्यात वकील और राजनीतिक कार्यकर्ता प्रशांत भूषण ने इस वीडियो को ट्वीट करते हुए लिखा कि नए सम्राट को हजारों सलाम, जो अहमदाबाद के अपने स्टेडियम में गंगा को झरने के साथ लेकर आए। एक और ट्विटर यूजर ने वीडियो शेयर किया, इसमें स्टेडियम की छत से पानी बरसात की तरह टपकता दिखाई दे रहा है। लोगों ने विकास के इस गुजरात मॉडल के जमकर मजे लिए, खूब खिल्ली उड़ाई। और कवर के नाम पर प्लास्टिक की चद्दर ही काफी नहीं थी तो मैदान सुखाने के लिए एक और जुगाड़ लगाया गया। वह जुगाड़ था स्पंज से पानी को सोख सोख कर बाल्टी में निचोड़ने का जुगाड़। दो करोड़ की आबादी वाला ऑस्ट्रेलिया, वहां गीले मैदान को सुखाने के लिए हेलीकॉप्टर का इस्तेमाल किया जाता है ताकि उसके पंखों से मैदान सुखाया जाए। लेकिन एक अरब बयालीस करोड़ वाले भारत के मोदी स्टेडियम में स्पंज से पानी निचोड़ निचोड़ कर बाल्टी में डाला जा रहा था। पता नहीं यह देखकर बीसीसीआई के अधिकारियों को उसी बाल्टी में डूब जाने का दिल किया या नहीं किया, लेकिन हमें तो amit shah का वो वीडियो देखकर पता नहीं क्या-क्या मन हो रहा था। आप भी ये वीडियो देख ही लीजिए।
एक लाख बत्तीस हजार दर्शक साथ में बैठकर cricket की मैच का लुत्फ उठा पाए, इस प्रकार का स्टेडियम श्री नरेंद्र मोदी के नाम से आज राष्ट्रपति महोदय ने अपने कर कमलों से उद्घाटित किया है। सब सॉइल जल निकासी प्रणाली भी बनाई है। बारिश आती है तो कितनी भी बारिश हो, आधे घंटे में मैच डिस्टर्ब करे बगैर आगे का खेल बारिश रुकते ही हम शुरू कर सकते हैं।
तो देख लिया आपने amit shah की स्वजल निकासी प्रणाली और आधे घंटे में मैच डिस्टर्ब किए बिना खेल शुरू करने के दावे पर भी लोग अब खूब मजे ले रहे हैं सोशल मीडिया पर।
तो यह तो थी दुनिया के सबसे बड़े cricket स्टेडियम की बात। अब आते हैं भारतीय संस्कारों पर। बीसीसीआई के सेक्रेटरी हैं jai shah, गुजराती हैं। केंद्रीय गृह मंत्री amit shah के बेटे हैं। amit shah भाजपा के नेता हैं, जो हिंदू सनातन और संस्कारों का दम भरती है। IPL के फाइनल में jai shah के इस वीडियो को देखिए। इस इशारे को आम भाषा में कहते हैं ले लेना, ठोक देना। अब यह ले लेना और ठोक देना क्या है आप जानते हैं? नहीं जानते तो मुझसे पूछिएगा भी मत, मैं बताऊंगा नहीं। IPL फाइनल के अंतिम ओवर में जब महेंद्र सिंह धोनी आउट हुए तो amit shah के इन लाडले नूरे नजर लख्ते जिगर ने यह भद्दा और अश्लील इशारा किया था। तब उन्हें गुजरात की जीत तय दिखाई दे रही थी, लेकिन मात्र दो गेंदों के बाद ही jai shah गर्दन झुकाकर लापतागंज की तरफ चले गए थे। लेकिन तभी सीन बदल गया। क्रिकेटर ने विजयी चौका लगाया। पत्नी जो कि राजनीतिज्ञ हैं, गौरव से प्रफुल्लित मैदान पर दौड़ी चली आई। हरी साड़ी का पल्लू सिर पर डाले जडेजा की विधायक पत्नी मैदान पर भागी चली आ रही थी। आते ही पति के पांव छुए और छा गईं। आंचल की छांव पाकर jai shah ने चैन की सांस ली। इसी पल्लू ने स्टेडियम की बदइंतजामी को भी ढक दिया। सोलह साल से चल रहे IPL में चीयर गर्ल्स की उघड़ी हुई टांगे देखकर आह आह करने वाले लोग वाह वाह करने लगे। पोर्टल दशानन ने लिखा, रविंद्र की पत्नी रिवाबा गुजरात से बीजेपी विधायक हैं। उनकी अपनी पहचान है। वह बिल्कुल वैसे ही कपड़े पहनकर आई थी जैसा एक माननीय एमएलए जी से उम्मीद की जा सकती है। ये बिल्कुल वैसा ही राजनीतिक परिधान है जैसा पुरुष राजनीतिक पाजामे कुर्ते में नजर आते हैं। लेकिन हमारे लिए रवीबा रविंद्र की पत्नी है। उनकी व्यक्तिगत पहचान भी एक पल को साड़ी में गुम हो गई है, क्योंकि हमें जज करने की बीमारी है। लोग रिवाबा की साड़ी को सनातन और संस्कार से जोड़कर लहालोट हो रहे हैं। कह रहे हैं कि इसके पहले किसी क्रिकेटर की पत्नी किसी मैच में साड़ी पहनकर नहीं आई। रिवाबा भी कहाँ आती थी, लेकिन साहब किसी क्रिकेटर की पत्नी विधायक भी तो नहीं है। लेखक सुशोभित ने लिखा, देशवासियों को इस बात ने उत्फुल्ल किया कि स्त्री ने सिर को ढांक रखा था और उसने पति के पैर छुए। दो बातें याद रखें, सार्वजनिक रूप से कैमरे के सामने किया जाने वाला हर कृत्य एक संदेश देने के लिए होता है। वह एकांत में घटित होने वाली किसी बात की तरह स्वाभाविक, निष्प्रयोज्य और प्रत्युत्पन्न नहीं होता। दूसरी बात, क्रिकेटर की पत्नी पॉलिटिशियन है और पॉलिटिशियन का एक एजेंडा होता है। वो जिस पार्टी की पॉलिटिशियन है उसका एजेंडा क्या है?
बाकी जो है सो है ये है। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलेंगे किसी अगले वीडियो में, उसके पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद, नमस्कार।